अच्छा आज हम लोगों ने देखना है null-type और deflection type instruments. Deflection type instruments हम लोग प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं। ये हमारे पास एक deflection type सिस्टम था जो प्रेशर, पैसिव प्रेशर गेज था। उसमें deflection type में क्या होता है, दरअसल ये एक नीडल या सुई है, ये डिफ्लेक्ट होती है, मूव करती है, तो हमें नज़र आता है कितना फ्लूइड है। तो deflection type instruments में वो नीडल के ऊपर हम डिपेंड कर रहे होते हैं कि उसकी डिफ्लेक्शन के ज़रिए, यानी अगर ऊपर चली जाएगी तो इसका मतलब है कम प्रेशर है, नीचे चली जाएगी तो प्रेशर ज़्यादा है, यानी इसकी मूवमेंट या डिफ्लेक्शन से हम पता लगा सकते हैं वैल्यूज़ को। सो null-type और deflection type के अंदर अगर हम देखें तो बेसिकली deflection type जो है वो हम लोग देख चुके हैं, कवर कर भी चुके हैं। इसके लिए आप प्रीवियस वीडियो जो हम हमने बनाई थी एक्टिव एंड पैसिव instruments की, उसको आप देख सकते हैं, उसमें आपको बड़ी डिटेल में बताया हुआ। सो deflection type तो हमें पता लग गया था कि deflection type के जिसमें सुई या नीडल की मूवमेंट के ज़रिए हम देख रहे हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाता है null-type। अच्छा, अब null-type जो है उसकी जो सबसे बड़ी एग्जांपल है आपको वो प्रेशर गेज की दी हुई है। <clears throat> ये हमारे पास ना एक डेड वेट प्रेशर गेज है। जितना प्रेशर इसमें बढ़ता चला जाता है, ये ऊपर छोटे छोटे वेट हैं, हम ये कह सकते हैं पचास ग्राम, सौ ग्राम, आधा किलो, किलो के वज़न रखे हुए हैं। अब प्रेशर क्या कर रहा है, नीचे से ये इसको पुश करने की कोशिश कर रहा है ऊपर। अच्छा, अब फॉर एग्जांपल अगर चार न्यूटन से नीचे को पुश कर रहा है तो इसको चार न्यूटन ऊपर से पुश करेंगे तो ये मूव नहीं करेगा। अब इस लेवल को बैलेंस करने के लिए हम क्या करते हैं, इस प्रेशर के ऊपर हम लोग मुख्तलिफ वेट डालते हैं। वो वेट बेसिकली क्या कर रहे हैं, उसके प्रेशर को बैलेंस कर रहे हैं, यानी नीचे से जितने ज़ोर का उस पर प्रेशर आ रहा है ऊपर उतना वेट रख के हम लोग आसानी से मालूम कर सकते हैं कि उसका प्रेशर कितना आ रहा है। डेटम लेवल बेसिकली उसका नल पॉइंट होता है, सेंट्रल पॉइंट या नल पॉइंट हमारे पास डेटम लेवल होता है। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास जो null-type instruments होंगे इसमें वही वेट डाले गए हैं। जितना वेट बढ़ता चला जाएगा उतना प्रेशर बढ़ता चला जाएगा, यानी ये जितना इसको ज़ोर से ऊपर प्रेशर दे रहा होगा हम उतने वेट ज़्यादा रखेंगे और इसके प्रेशर को बैलेंस करेंगे। <clears throat> अच्छा, जो सबसे ज़्यादा एक ख़ास चीज़ याद रखने वाली है, रूल। रूल क्या है, null-type instruments are more accurate than deflection types. याद रखने वाली चीज़ यह है कि null-type instruments ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं deflection type में। उसकी वजह क्या है कि deflection type जो है वो एग्जैक्ट वैल्यू, सॉरी जो deflection type है वो हमें एग्जैक्ट वैल्यू पर डिफ्लेक्ट बाज़ औक़ात नहीं हो रहा होता। null-type में है थोड़ा सा भी अगर वेट बराबर नहीं हो, नहीं होगा तो ये पिस्टन ऊपर को मूव करेगा। तो एग्जैक्ट वैल्यू बराबर करके ही हम उसका प्रेशर एग्जैक्ट मालूम कर सकते हैं। सो null-type instruments ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं deflection type से।
एक तो ये इसका असूल याद रखना है। लेकिन वो कहता है however for calibration duties null type instruments is preferable because of its superior accuracy. So accuracy के हिसाब से जहाँ कहीं कैलिब्रेशन होगी तो आपने null type use करना है, यही जो हमने वेट वाला किया है। जबकि अगर आपको कोई बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी की ज़रूरत नहीं है तो deflection type जो हमने लास्ट हमने देखा है तो deflection type जो है वो यूज़ कर सकते हैं, जिसमें नीडल हमारे पास हो रही होती है। इसके अलावा वो कहता है जी आउटपुट के हिसाब से हमारे पास, वो कहता है जी देखते हैं एक्स्ट्रा एफिशिएंसी जो है इन instruments में प्रेफर की जाती है जहाँ पे हमारे पास केस हो कोई कैलिब्रेशन का, यानी कोई एग्जैक्ट वैल्यू हमें चाह रहे हों तो वहाँ पे हम लोग null-type जो है वो यूज़ करते हैं। कैलिब्रेशन यानी उसकी ज़ीरो लेवल हम लोगों ने सेट करना होता है, किसी instruments की वैल्यूज़ को सेट करना होता है, कैलिब्रेट करना होता है, उसकी वर्किंग को ओके करना होता है, तो वहाँ पे हम हमेशा null-type instruments को यूज़ करेंगे। और जहाँ हमें एक्यूरेसी की ज़रूरत नहीं है, जैसे हम लैब वर्क में स्टूडेंट्स परफॉर्म कर रहे होते हैं, तो वहाँ हम लोग क्या कर रहे होते हैं, वहाँ हम लोग deflection type का नीडल वाली सुई वाले जो मीटर हैं वो यूज़ करते हैं। याद रखना है कि हमारे पास <clears throat> जितनी एक्यूरेसी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी null-type की रिक्वायरमेंट बढ़ती चली जाएगी, और जितना हमारे पास एक्यूरेसी की रिक्वायरमेंट कम होती चली जाएगी उतना हमारे पास deflection type instruments की रिक्वायरमेंट बढ़ती चली जाएगी। तो ये हमारे पास सिंपल डिफरेंस दोनों के अंदर था, null-type and deflection type जो instruments हैं, null-type और deflection type instruments का जो डिफरेंस था वो हमने आज देखा है। नेक्स्ट इंशाल्लाह एक और हम लोग देखेंगे किस तरीके से हम instruments को मुख्तलिफ तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं। Thank you.